धन्दन सत्य गुरू ते रही आस्रा आप देख रहे हैं फेट वर्सिस वर्डिट मैं डॉक्टर मुहित इंसा परम पूजनिय संथ डॉक्टर गुरमीत राम प्रीम सिंग जी इंसा के अन्यवाई उनकी सोच और सचाइस प्रोग्राम के माध्यम से आप सभी लोग जामते तो और शाह मस्ताना जी महाराज डेरा सच्चा सोधा के संस्थापक हैं डेरा के ससंगी ये सारी बाद जानते हैं तो आज के दिन अन्यवे स्पेशल लाईव रखा है थोड़ा इसके भी आपको शेहन शाह मस्ताना जी महाराज के कुछ वचन और उनके बारे में कुछ जानकार आपके साथ बांट सकें तो एक गरंथ है रोहानियत के सच्चे रहबर भाग एक शामस्तानाजी महाराज के जीवन पर अधारित तो उसमें कुछ अंतिम समय को लेकर शामस्तानाजी महाराज के जिकर है तो वो मैं आपको कुछ पढ़के सुना देता हूं कि मैंने भी वो पढ नहीं है मैं पहली बार पढ़ूँगा तो आप भी मेरे साथ सुन पढ़िए सुनते रहिएगा बाकी कुछ और नई चीज जो इसमें दिखेगी वो थोड़ी बहुत एक है वो भी आपको पढ़के सुनाते है धन्दन सत्गुरू तेरही आस्रा ये लगबग 415 नंबर अपना उत्रादिकारी बनाकर इस भोतिक शरीर को छोड़कर अनामी देश जाने की सत्यता को भी अमल में लाना था आप जीने चोला बदलने से पहले ही अपनी अंतिम यात्रा के संकेत देने शुरू कर दिये थे गाम गंधेली जिना हनुमानगड की संगत ने आप जी के च फेर पड़ गया है जरूर आएंगे जरूर आएंगे सिदे गंधेली आएंगे तुम पर मुसीबत आने वाली है जल्दी से जल्दी जाओ और अनाज संभालो अपने अंतिम समय से कुछ समय पूर्व आप जीने रानिया जिला सिर्षा के एक अतियंत सुन्दर आश्रम बनवाया वहाँ आप जिने फरमाया जैसे माबाप को सबसे छोटा बच्चा सबसे प्यारा होता है उसी परकार यह डेरा सबसे छोटा है सबसे बाद में बनाये इसलिए हमें बहुत प्यारा लगता है वहां दिवार निकाल रहे कारिगरों को फरमाया जल्दी करो हमने फिर नहीं आना सन 1960 में 10-11 एप्रेल की बात है अनामी गुफा के साथ वाले कमरों की चिनाई हो रही थी भक्त बहवरलाल, भक्त मनीराम तथा भक्त करतार सिंग आदी मिस्तरी चिनाई की सेवा में लगे हुए थे आप जिने उन सेवादारां को बार बार फरमाया जल्दी करो जल्दी करो आंधी आने वाली है इनी दिनों की बात है कि बलोचिस्तान से दो भाई तथा एक बहन आप जी के दर्शन करने के लिए आए उन्होंने आप जी को बताया कि उनके पासपोर्ट की अवधी समाप तोने वाली है इस पर आप जीने फर्माया कि अपनी भी पासपोर्ट की अवधी समापतोने वाली है 12 अप्रेल को पूजनिये मस्ताना जी आशरम के बगीचे में टहल रहे थे आप जीने भक्त बवरलाल को अपने पास बुलाया और अपने साथ चलने को कहा पूजनिये शैंशा जी भक्त बवरलाल को दरबार में बने बड़े हॉल वाली जगाएं पर ले गए और नीचे जमीन की और इशारा करते हुए बोले इस जगाएं पर हमारी बाड़ी चुटेगी भक्त बवरलाल ने कास कि साई जी आप ऐसा क्यों बोलते हैं हमारा क्या होगा पूजनिये सत्गुर जी ने आगे फरमाया बाजिगर की बाजी को किसी ने नहीं समझा सब नोटों के यार बने वास्तब में वह जगाएं वही थी जहां पर पूजनिये मस्ताना जी माराज का अंतिम संसकार किया गया और उसी जगाएं पर शाह मस्ताना जी धाम में सासंगत के अराम करने के लिए सचखंड हाल बना हुआ है सरशा शेर के एक भगत ने शैंचा मस्ताना जी से मुंबई जाने के लिए आगया मांगी शैंचा जी ने इनकार कर दिया परंतु उस भगत ने दुबारा आगया मांगने पर आप जीने आगया दे दी और साथ ही फरमाया भाई चले तो जाओ परंतु 16 अपरेल से पहले पहले आशरम में जरूर पहुँच जाना कुछ अन्य भगतों ने इसी प्रकार जाने की आगया मांगी तो उन्हें भी यही हुकम फरमाया 14 अपरेल 1960 को आप जीने दर्बार के एकसत ब्रमचारी को फरमाया अपना शो दिल्ली से निकाले या रानिया से फिर स्वम में ही उत्तर दिया दिल्ली से ही ठीक रहेगा तो बेपरवा मस्ताना जी का शो निकालने का भावार्थ अंतिम यातरा से था पुझे मस्ताना जी महराज ने भक्त रोनक राम को फरमाया जाएंगे लेकिन साथ साल बाद बाड़ी धार के आएंगे 16 अपरेल 1960 को दिल्ली जाने से पूर्व आप जिने सभी सेवादारों को अपने पास बुलाया उन्हें अपने पवित्र करकमलों से प्रेम निशानिया प्रदान की और त्था परसाद भी दिया आप जी ने फरमाया जितनी जितनी भी किसी ने सेवा की है वैसब दरगा में मंजूर है तुमने सत्गुर के वचनों में रहना है गुरु गुरु करना है यहाँ आंधियां भी आएंगी तुफान भी आएंगे इससे आशरन को कोई फरक नहीं पड़ेगा देरा दिन दुगनी रात चोगनी तरक्की करेगा चाहे कोई चारपाईयां सोने की बनाए चाहे कोई सारी दर्ती का ही सोना बना दे परंतो तुमने किसी के पीछे नहीं लगना हमने प्रभू के हुकम से सतनाम सिंग को आत्मा से प्रमात्मा किया है उनको सत्गुर बनाया है इनको हम से भी बढ़कर समझना है चाहे कुछ भी हो जाए किसी भी कीमत पर डेरा सच्चा सोदा सरसा के दर को नहीं छोड़ना 16 अप्रेल के दिन गाम फिफाना के एक भगत ने अपने साथ दिल्ली जाने की आग्या मांगी तो आपने कहा दिल्ली में बड़ी-बड़ी हस्तियां खतम हो गई तुम दिल्ली में क्या करोगे गदी निशीनी के बाद 13 अप्रेल 1960 की संध्या को परम पिता शा सतनाम सिंग्जी महराज के पुझया मामा श्रीवीर सिंग्जी आश्रम में आए तदा आप जी के चर्म में विंटी की कि सरदार सतनाम सिंग्जी को चार दिन के लिए गाम जलालाना साहिब में भेज़ दो ताकि वे अपने घर के कारोबार आशाड़ी की फसल का आड़तियों से अपना हिसाब किताब लेन देन निप्टा आए आप जी ने पूझे मामा सरदार वीर सिंग जी का आगरे मान लिया अगले दिन पूझे परमपिताई जब अपने गाउं जाने के लिए आप जी से जाता है कि शाह मस्ताना जी ने परमपिता शाह सतनाम सिंग जी माराज को 28 हुरवरी 1960 के दिन डेरा सच्चा सोदा की गुरुगदी सोंपकर अपना उत्रा दिखारी नियुक्त कर दिया था अपने मुर्शद के हुकम उनसार पूझे परमपिता जी अपना घर जादे सरदार रंजीत सिंग जी छोटी आयू में थे पूझे मामा सरदार वीर सिंग जी ने पूझे परमपिता जी के घर की जिम्यवारी संभाल ली दी अंति म्यातरा की तियारी 16 अपराइल 1960 के दिन आप जी ने सेवदारों को अचानक दिल्ली चलने का हुकम दिया उस समय दिल्ली में आप जी के काफी स्रधालों थे उनमें से कुछ पूझे बाबा सावन सिंग जी महाराज से नाम प्राप्त की हुए थे वे आप जी से भी उतना ही प्रेम करते थे जितना पूझे बाबा जी से आप जी उनके इस प्रेम के सदका ही दर्शन देने गिरे दिल्ली जाते रहते थे दिल्ली जाने की सभी त्यारियां लगबग पूरी हो चुकी थी पुजे परमपिता शासतनाम सिंग जी महराज शिरी जलालना साहिब से वापिस आश्रम में पहुंच चुके थे दर्वार में जो कार्या चल रहा था आप जिने उसे सुबह ही पूरा करवा दिया था दर्वार के अंदर दो छोटे-छोटे गड़े थे आप जिने उन्हें मिट्टी से भरवा दिया तबी आप जिने फर्माया भाई आश्रम की सेवा तो मुकमल हो गई है आगे एक नया दर खुलेगा इसके बाद आश्रम के सभी सत्परमचारी सेवादारों को आप जिने अपने पास बुलाया और उन्हें अपना हार्दिक्स ने प्रदान किया उन में से दो सत्वरमचारी काफी छोटी आयू के थे आप जिने उनको कहा वरी तुमारी कैसे गुजरेगी फिट थोड़ी देर चुप रहने के बाद सभी सत्वरमचारी सेवादानों को फरमाया अच्छा भाई सबकी भगती मालिक की दरगा में मनजूर है जिसने जितनी भी सेवा किया सबको मालिक की दरगा से बारा वर्ष की भगती का फल देते हैं यदि कोई घर गरिष्टी में जाना चाता है या कोई अपना कारोबार करना चाता है तो उसे आग्या है यदि कोई भक्ती करना चाहता है तो यहां आश्रम में ही रहे इसके बाद आप जिन्हें सभी सत्प्रमचारी सेवादारों की अलग-अलग सेवाएं लगाई और सबको अपनी रहमत का प्रसाद दिया अंत में आप इन्हें दादू पंजाबी लांगरी से लंगर का एक प्रसादा मंगवा कर उसमें से आदा लंगर वहीं पर खा लिया फिर उन सक्के सामने वचन फरमाया वरी सच्चे सोदे का इतना ही टुकर रोटी का टुकड़ा खाना बाकी था अंतिम यात्रा रात के करीब सवा बारा बच चुके थे जीप दिल्ली जाने के लिए तियार खड़ी थी आप जी ने अपने द्वारा बनाए इस दरबार को बड़े अदब के साथ सजदा किया आप जी ने कुछ सेवादारों सहीत जीप में सवार ओकर दिल्ली की और रवना हो गए वास्तम में आप जी हर बार बात बात पर अपने अंतिम समय का इशारा बराबर ही कर रहे थे परन्तु यह बात किसी को समझ में नहीं आई आप जी जीप में ड्राइवर श्री हजारा लाल जी के साथ आगे वाले सीट पर विराजमान थे पीछे वाली सीट पर पूजने परमपिता शासतनाम सिंगी माराज, भक्त बुला, भक्त गोबिन मदान तथा तीन चार अन्य सेवदार भी बैटे थे रोह तक पहुँचकर आप जीने भक्त शेर सिंग के घर चलने का संकेत दिया आप जीने थोड़ी देर के लिए शेर सिंग के घर विश्राम किया यहां से रवानगी की समय आप जीने जीप में ना बैटकर भक्त सूद साहिब की कार में पीछे वाले सिट पर बैट गए जबकि हमेशा आप जी ड्राइवर के साथ आगे वाले सिट पर बैटा करते थे उस दिन कार में बैठते समय आप जी ने फरमाया आज पीछे बैठ कर चलेंगे आप जी कार की पीछे वाले सीट पर लेट गए और कहने लगे वापिस भी लेट कर चलेंगे इतना इशारा देने पर भी किसी की समझ में कुछ नहीं आया दिनाग 17 अप्रैल आप जी दिल्ली पहुँच चुके थे 17 अप्रैल को आप जी ने सासंगत को दिल्ली के मुख्यस्तानों पर गुमाया गुमना वे गुमाना तो मातर एक भाना था वास्तम में आप जी का उदेश्या है अपनी बावंध रिष्टी से जीवों का उदार करना तता अपने साथ गई संगत को शिक्षा देना था आप जी सासंगत के साथ बिरला मंदिर गई तता उसकी सुंदरता पर आश्चरिया प्रकट करतो है फरमाया एक इनसान की कारिगरी पर लोग कितनी सराना करते हैं परंतो जिस सत्गुर ने स्विम इस इनसान को बनाया है उसका कोई नाम ही नहीं लेता उसके परचाद आप जी दिल्ली के सफदर जन के कुछ राजाओं माराजाओं तता नजामुदिन ओलिया की कबरों पर भी गई थोड़ी बहुत संगत आप जी के साथ थी आप जी ने फरमाया देखो बाई इन कबरों पर गंदगी तता पक्षियों की बिठें आदी पड़ी है इनकी कोई कदर इसके बद आप जी फकीर की कबर पर गए तता फरमाया देखो यहां कितनी सफाई है मालिक का गुंगान हो रहा है कवालियां बोली जाती है यहां कितनी कदर है पहले जो यहां रुहानियत थी वो ही आज सामने खड़ी है वहां पर कुछ लोगों ने आप जिसे नामदान के लिए प्रार्तना की तो आप जिने सपस्ट शब्दों में फरमाया भाई अब हम नाम शब्द सतनाम जी की बोड़ी में बैठ कर देंगे संगत की पहले से भी ज़्यादा संभाल करेंगे दिनाक 18 अप्रेल 18 अप्रेल की सुबह आप जी बहुत जल्दी उठ गई सेवादार को भी जल्दी उठा लिया बुल्ले ने का बाबा जी अभी तो सुबह के अढ़ाई बजे हैं इस पर आप जीने उसे डांटते हुए का अरे तू क्या समझ सकता है इस सरार को आप जीने सब को परसाद बांटा वहाँ आमों की एक टोकरी रखी हुई थी उस टोकरी में से एक सुनैरी रंग के आम पर आप जी की पावंद रिष्टी टिकी हुई थी आप जीने उस आम को अपने पवितर करकमलों से उठाया तथा सेवादारों को दिखातो है फरमाया भाई इस आम को कोई भागों वाला ही खाएगा इसके बाद आप जीने उस आम को अपने मस्तक से लगाया तथा पूजनी परम पिता शा सतनाम सिंग जी महराज की और इशारा करते हैं फरमाया सरदार सतनाम सिंग जी तुमें यह आम देते हैं ऐसा ही रंग निकालना इतना कहते हुए आप जीने वह आम पूजने परम पिता जी को दे दिया उसी समय भक्त रखा राम जीने पूजे मस्ताना जी के चर्णों में अर्ज किसाई जी अगला प्रोग्राम क्या है इस पर आप जीने कहा अब सतनाम सिंग जी ही सब कुछ है जो कुछ करना है इनोंने करना है पून संत मात्मा को अपने अंतिम समय का ग्यान होता है इसलिए श्रीट त्यागने के लिए कोई ना कोई बहाना तो बनाना पड़ता है उसी परकार आप जी ने भी खांसी का बहाना बनाया तता फरमाया 80 डाक्टर के पास दवाई लेने जा रहे हैं उसी समय जीप के ड्राइवर बग्त हजारा लाल जी ने जीप की सर्विस करवाने की अनुमती मांगी तब आप जी ने कहा ज़्यादा देर मत लगाना बग्त हजारा लाल ने आप जी से पूचा कि उसके साथ कौन रहेगा तो आप जी ने फरमाया सरदार सतनाम सिंग जी तुम लोगों के साथ हैं और साथ ही रहेंगे तत पश्चात आप जी एक भगत की कार में बैठकर पहाड़ गंज स्थित एक डॉक्टर की दुगान पर चले गई पुझे परमपिता शासतनाम सिंग जी माराज पुझे मस्ताना जी माराज से आश्रवाद प्राप्त कर हुकम अनुसार भगत हजारालाल के साथ जीप में सवार हो गई आप जी के साथ सरसा से भक्त गोबिन्द मदान चाचा रखा राम चरंदास तता एक दो भक्त और थे डॉक्टर के पास पहुंचने के बाद आप जी ने अपने साथ आय सेवादरों से पूछा किसी ने कोई बात करनी है तो कर लो क्योंकि हमने जाना है सेवादर भाई आप जी की राजवरी बात को समझ नहीं पाए आप जी काफी देर तक उस डॉक्टर से बातें करते रहे आप जी ने बातों बातों में उसे समझा दिया कि संत मात्मा अपनी इच्छा से शरीर छोड़ते हैं अगर कोई ऐसी बात हो गई तो आपने घबराना नहीं संत मात्मा उने अपना काम करना होता है इस परकार आप जी काफी देर तक हंस्ते हंस्ते बाते करते रहे डॉक्टर के कहने पर आप जी बिस्तर पर विश्राम अवस्ता में लेट गए डॉक्टर आप जी से बाचित करता हुआ आप जी की नूरी बोड़ी की जांच कर रहा था अचानक उसी समय आप जी ने धंदन सत्गुरु तेरा यासरा का नारा लगाया तथा पल में ही अपना शरीर ते आकर जोती जोत समा गए उस समय 18 एपरल 1960 की सुबह के 10 बज़ कर 15 मिनट हुए थे साथ हाई सेवादारों की जेरे नीले पड़ गए पिले पड़ गए यह द्रिश्य देखकर डॉक्टर साहिब गबरा गया उसे कुछ नहीं सूज रहा था डॉक्टर की एहालत देखकर भगतों ने उसे धैर्या बंदाते वे समझाया कि संत मात्माओं का अपना ही खेल होता है शरीर की पूरी जाँच कर लेने के बाद सेवादारों ने वहाँ से तुनंत गाड़ी द्वारा जाने का विचार बनाया तदा आप जी के पवित्र पार्थिव श्रीर को लेकर सिर्सा की और चल पड़े आते आते उन बगतों ने सर्विस टेशन के पास गाड़ी रोपकर पूजय परमपिते जी को केवल यही कहा कि मसाना जी की तबियत अचानक ज़्यादा खराब हो गई है इसलिए वे सीधा आश्रम सर्शा जा रहे हैं वे भी जल्दी आ जाएं इस पर पूजय परमपिते जी ने बगत हजारालाल को जल्दी चलने का हुकम दिया देरा सच्चा सोदा सर्षा में काल के बुथ के पास पहुंचकर पूजय परमपितई ने बगत हजारालाल को बताया कि वही कुछ हो गया जिसका शक था वातावरण गमगीन हो गया था प्रकृति ने मानो एकसन नाटा सच्छा गया साथ संगत आपजी के वियोग में विलाप करने लगी हर दिल आपजी के ममता में इसने मिल्ठी यादों में खो गया लेकिन सत्गुर के पूर्ण विश्वासी जीवों को एक सबसे बड़ा आसरा था अपने मुर्शित के वचनों का जिसमें परम संथ शामस्तानाजी माराज ने शासतनाजी माराज के लिए ऐवचन फरमाय थे कि ये शासतनाजी माराज हमारा ही रूप है पूरे रुआनी संबान के साथ आप जी के परिवितर देखा अंतिम संसकार किया परम पूजनिये परम पिता जी ने अपने मुर्शिद कामिल के वचना नुसार सासंगत को संभाला वो पूजने मस्ताना जी मराज द्वारा लगाए गई सच्चा सोदा रूपी बाग को अपने देया मेर से संवारा सजाया और वही सच्चा सोदा आज मुजूदा गदी निशीन हजूर पिता संत गुरमी नराम रहीम सिंग जी इंसा की पावन रहनुबाई में खूब फलफूल राय और विश्व भर में प्रसिद्ध है धन्दन सत पढ़के सुनाया है एक अभी समय है हमारे बस लगबग कितना समय है 17 मिनट ही हुए तो हम आपको कुछ और पढ़के सुनाते है खास हजूर महाराजी के बारे में शामस्ताना जी महाराज ने बहुत वचन किये हुए है वो भी इस ग्रंत में धर जाए तो वो आपको नहीं होंगे लेकिन कुछ जो पूरे डिटेल में लिखे हुए है वो आपको लगबग तान साथ मिनट में पढ़ दिये जाएंगे तो आप गौर से सुनिएगा धंदन सत्गरू तेरा ही आस्रा डेरा सच्चा सोधा के बारे में इलाही वचन पूजे बेपरवा मस्ताना जीने समय समय पर सच्चा सोधा के आगामी समय के बारे में जो वचन फरमाए उनमें से कुछ निम्न लिखीते हैं सरसा शहर के बुजर्ग ससंगी चरंदास जी, डेरा सच्चा सुधा की स्थापना के समय की बात बताते हैं, कि उस समय आश्रम के कुछ सत्परमचारी सेवदार वे कुछ अन्य सेवदार होते थे, सत्परमचारी सेवदारों ने साधे वा फटे पुराने कपड़े पहने होते, वे बहुत गरीबी के वेश में रहते थे, कई बार जब चाय में डालने के लिए दूद कम होता, सत्परमचारी सेवदार बिना दूद के ही चाय पी लेते, एक बार की बात है कि पुजे मसाना जी सत्परमचारी सेवदारों के पास बेठे चाय पी रहे थे, पुजे मसाना दूद तुमारे आगे पिछे डुलेगा तुम टेरालीन टेरी कोट के कपड़े पहनोगे शाही लंगर चलेगा जितना अब दाला बनता है उतना तो दाले में नमक डला करेगा लाखों सेवदार लंगर खाया करेंगे दिन रात लंगर चलेगा एक सेवदार कुर्सी पर होगा और दुनिया के कोणे कोणे में धंदन सत्गरु तेरही आसरा का नारा गोंजेगा प्रंतु नसीबों वाले देखेंगे चरंदास जी ने आगे बताया भी एक दिन बहुत सर्दी थी पुझे मस्ताना जी शाही दरवार के प्रांगन में विराजमान थे एक सेवदार की सेवा उस समय आशरम में पैदा की गई सबजी को सरसा शहर में बेचने की थी सेवदार सबजी बेचकर डेरे में आया उसकी देनिये स्थिती को देखकर साई जी ने पूचा किदर से आया है वै बोला कि साई जी मैं सबजी बेचकर आया हूँ उस समय वैं सेवदार भाई ठंड से ठिटूर रहा था आप जिने अपना पैनावा कोट उतार कर उसे पैना दिया हो फरमाया यह कोट तुझे देते हैं तुझे इससे ठंड से रहात मिलेगी इसके बाद आप जिने उसे प्यार देते हैं फरमाया पुटर फिकर ना कर एक दिन ऐसा आएगा कि यहां जगमक जगमक हो जाएगी ससंगी रा मेश्वरदास पूर्व सरपंच गाम खेरा खुर्द वाले बताते हैं कि पूजय मस्ताना जी महराज ने सन 1954 में गाम खेरा खुर्द जिला मांसा में ससंग फरमाया वहाँ पूजय मस्ताना जी ने फरमाया हम तुमें एक बहुत कीमती बात बताते हैं तीसरी बोड़ी गुपत है जब वह ताकत आएगी हजारों गुना संगत होगी अनेक आश्रम बनेंगे संगत इतनी होगी कि दर्शन मुश्किल हो जाएगे हाथी पर चड़कर दर्शन देंगे मैं तो बचारा गरीब मस्ताना जोड़े जाड़ने वाला हूँ मेरी मानों चाहे ना मानों वह ताकत दूर दूर तक जाकर लोगों को मालिक का नाम जबाएगी सरसा शहर के पुराने ससंगी मस्त राम जी पाठी बताते हैं कि एक बार पूजय शहनशा मस्ताना जी सरसा दर्बार में मुड़े पर विराजबान थे उनके सामने कुछ संगत बैठी हुई थी उस समय शहनशा जीने टाकियां लगे कपड़े तथा तोटे हुए जूते पहने हुए थे किसी बगत ने पूजय बेपरवाजी के चर्णों में अर्ज की कि साई जी दूसरों को आप नोट, सोना, चांदी वे कपड़े आदी बांटते हो प्रत्यु स्वम फटे हुए कपड़े पहनते हो पूजय शैंशाजी ने अपने शीश पर बंदवी पगड़ी उतार ली तथा खोल कर संगत को दिखाई पगड़ी के बीच वाला थोड़ा सा भाग ही सही था बाकी पगड़ी फटी हुए थी तथा जगा जगा टांके लगे होई थे सर्व समर्थ सत्गुर ने संगत को फरमाया जब तीसरी बाड़ी में तुफान में ताकत आएगी फिर देखना कैसे वर्दिया बदल बदल कर पहनेगी और काल की लिद कट देगी वै ताकत शाही लिबास पहनेगी ससंगी हंसराच गाउं शापूर बेगु ने बताया कि सन 1955 की बात है पूजे मस्ताना जी गाउं नेजिया केड़ा में ससंग फरमाने के लिए जा रहे थी पूजे मस्ताना जी गाउं के नजदेक एक टीले पर विराजमान हो गए जहां अब शासत नाम जी धाम में अनामी गुफा बनी हुई है सभी सत ब्रमचारी सेवदार तो था अन्य सेवदार अपने पूजे मुर्शिद कामिल की हजूरी में आकर बैट गए पूजे मस्ताना जी माराज ने सभी सेवकों को हुकम फरमाया आप सभी हमारे साथ मिलकर इस पवित्र स्थान पर सुमरन करो सभी ने बैठकर पंदरा बीस मिनट तक सुमरन किया फिर पूजे मस्ताना जी ने हस्तोय फरमाया बले एथे रंग पाग लगनगे एक भगत बोला कि साई जी यहां तो पशुओं के लिए घास तक नहीं होता तो फिर रंग भाग कैसे लगेंगे इस पर पूजे मस्ताना जी ने फरमाया भाई रंग भागता लगनगे पर नसीबां वाले देखेंगे बाग भगिचे लगनगे लखा संगत देखेगी हंस राज नंबरदार गाउव शापूर बेगुवाले बताते हैं कि सन 1957 के दिसंबर महिने में गाउव नेजिया खेड़ा में पूजे बेपरवा मस्ताना जी महराज के ससंग का कारेकरम था सासंगत ने बहुत ही जिग्यासक के साथ वे ससंग सुना ससंग की समाप्ती के उपरांत पूजे मस्ताना जी नेजिया खेड़ा के साथ लगते बड़े बड़े बालूरेत के टीलों की और चल पड़े यह वही टीले थे जहां अब डिरह सच्चा सोदा शासंगत नाम जी धाम बना हुआ है बेपरवा जी के साथ कुछ सेवदार भाई भी थे आगे आगे ढोल वाला ढोल बजाता हुआ जा रहा था तता पीछे पीछे बेपरवा मस्ताना जी और अन्य सेवदार चल रहे थे बेपरवा जिने सबसे बड़े टीले को निहारा तता उसके उपरी सिरे पर खड़े हो गए शिकर पर आप जिने वहां से अपनी पावन दृष्टी चारो और डाली कुछ सेवदार इस मनमोक दृष्टे का अनंद ले रहते तता दर्षनों का लाब उठा रहे थे तब ही बेपरवा जी ने फरमाया किसी रोज यहां शाही तरबार बनेगा इतना सुनते ही गाउं महमत पुर रोई वाला भाई रूपा बिश्णोई बोला किसाई जी इतनी रेत रेत उठाते उठाते सारी संगत की उमर गुजर जाएगी एक कोना भी नहीं उठाएगा इस पर बेपरवा जी बोले तो फिर बनेगा जरूर बनेगा यहां ताकत पुरा रंग दिखाएगी सतनामपुरा धानी सतनामपुरा धानी बलाक रानिया रामपुर थेडी से भक्त उजागर सिंग जी बताते हैं कि डेरा सच्चा सोदा सिरसा में चिनाई का करया बड़ी जोर शोर से चल रहा था ससंगी नहार सिंग भी अन्या सेवादारं के साथ चिनाई की सेवा कर रहा था पुझे बेपरवा मस्ताना जी के पीछे खड़े हुए उन्हें देख रहे थे नहार सिंग बोला के साई जी हमारे पास आकर देखो काम कैसे चल रहा है सेवादार के स्प्रेम को देखते हुए बेपरवा मस्ताना जी उनके पास गए और उन्हें निहारते हुए फरमाने लगे बले चाहे सारी उमर लगे रहो सच्चे सोदे का काम नहीं मुकेगा इसरार ने मोज रूप में बागड देश में ऐसी बक्षीश की है कि डेरे का काम ना रात को ना दिन को खतम होगा तुम चाहे कितना भी जोर लगाओ सच्चे सोदे का काम युगों युगों तक चलेगा शाही नमूना है कोई मजाक की बात थोड़ी है पर तुमको तुमारा नफ्स मन यह वचन याद नहीं रखने देता बक्त गुर्मुक जी गाम नेजिया खेडा ने बताया कि पुझे मस्ताना जी माराथ साथ लगते टीलों के और इशारा करके फरमाया करते यहां लाकों लोग आया करेंगे इतनी संगत होगी कि उटने बैटने के लिए जगह नहीं मिलेगी यहां से सिर्सा शहर तक संगत ही संगत होगी इतनी संगत होगी कि थाली फैंकेंगे तो संगत के सिरों पर ही रह जाएगी सिर्सा शहर धूल के गुबारे से दबा हुआ दिखाई देगा सच्चा सोदा आश्रम गाम नेजिया एक हो जाएगा यहां संगत डट कर सेवा करेगी यहां सच्चे सोदे की मुशीने चलेंगी भगत जी ने आगे बताया कि सन 1958 में शामस्ताना जी ने किकर के एक पेड के नीचे बेगो गाउं में एक व्यक्ति से पानी पिया उस समय आप जी ने फरमाया ना हमने देखना है ना तुमने देखना है और ना इसकी करने देखना है यहां बहुत कुछ बनेगा यहां पर बाग बाहरे लग जाएंगी इस दर्ती को रंग भाग लगेंगे नसीबों वाले देखेंगे शैंशा मस्ताना जी महराज के समय एक सतब्रमचारी सेवादार अर्जुन जी ने बताया कि सन 1958 की बात है एक बर पूजय मस्ताना जी बालू रेत के टिले शासत नाम जी धाम वाली जगहें पर एक जंड के विरिक्ष के नीचे विराज मान थे आयोई सास संग्डवी पूजय बेपरवा जी की हजुरी में बैठी हुई थी उन मेंसे कुछ के नाम इस पर कार हैं सेवादार दादू बागडी श्री जोत राम नमबरदार श्री अमी चंड नमबरदार श्री नेकी राम नुयाँ वाली वाले और श्री राम लाल केरां वाली वाले मैं भी उनमें शामिल था बेपरवा मस्ताना जी ने वचन फरमाया यहां लाखों दुनिया बैठी है दुनिया की गिंती कोई नहीं सेवादार दादू बागडी खड़ा ओकर बोला कि साइट जी यहां तो हम गिंती के आदमियें लाकों नहीं पुझे मस्ताना जी ने फरमाया यहां सत्गुर का बहुत बड़ा कारखाना वनेगा पुटर यहां इलाही दरगा का रोहानी कालेज बनाएंगे इतने में वहां शिरी परसराम जी बेगू वाले भी आ गए जिसे बुलाने के लिए बेगू गाओं में पहले से ही एक आदमी को भेज दिया गया था उसने पुझे मस्ताना जी के चर्णों में धंदन सत्गरु तेरा यासरा का नहरा लगाया पुझे मस्ताना जी महराज से परसराम ने पूछा पुझे मस्ताना जी महराज ने परक्सराम से पूछा पुटर हमने ये जमीन मोल लेनी है क्या भाव मिलेगी परसराम ने का कि साई जी मेरी तो यहां बीस बीगे जमीन है ऐसे ही ले लो पुजे मस्ताना जी ने फरमाया पुटर हम ऐसे नहीं लेंगे मौल लेंगे पुजे मस्ताना जी ने अपनी शाहिड डंगोरी को उपर उठाकर इशारे से चारों तरफ गुमातों वचन फरमाया पुटर इतनी इतनी जमीन लेंगे और पैसे देकर ही लेंगे उस दिन भी पूजे मस्ताना जी मराज पैदल चलकर ही शाह मस्ताना जी धाम तक आये थी वे भक्त भी पूजे शैंशा जी के साथ थी बेपरवाजी ने शाह मस्ताना जी मराज की पुराने दरवाजे के पास खड़े होकर वचन फरमाए आज हम दर्बार में नया नमूना मन्जूर करके आए हैं इतने वचन फरमा कर पूझे मस्ताना जी आश्रम में बने चुबारे पर चड़ते समय सीडियों में रुक गए और नीचे कड़े सेवदार दादू बागडी वनने सेवदारों पर अपनी देया द्रिश्टी डालते हैं फरमाया जब हम फिर नई बाड़ी धार के आएंगे तो दादू फिर तुम्हें पता लगेगा कि उस जगएं लाखों लोग आया करेंगे जो आज हम मन्जूर करके आए हैं सरसा शहर के रहने वाले ससंगी मस्तराम जी पुनाने पाठी ने बताया कि मार्च 1969 की बात है सरसा शहर से पांच ससंगी जिनमें वह स्वें भी शामिल था बेपरवा मस्ताना जी के दर्शन करने के लिए डेरह सच्चा सोता दरबार में आए सुबह दस बजे का समय था जब पुझे शैंशा जी गुफा से बाहर आए तो सभी भगतों ने हाथ जोड़कर नरा लगाया पुझे बेपरवा जी ने भगतों से आश्रम में आने का कारण पूछा भगतों ने उत्तर दिया किसाई जी हम दर्शनों के लिए आये हैं पुझे शैंशा जी आश्रम में लगी बगीची की तरफ चल पड़े पांचो भगत पुझे शाह मस्ताना जी के पीछे पीछे चल पड़े चलते चलते बगत खेमचंद ने का किसाई जी हमारा दिल तो नहीं चाता पर हम आपसे कुछ पूछना चाते हैं पुझे बेपरवा जी चलते चलते एकदम रुक गए और ससंगी खेमचंद को फरमाया बोल खेमा क्या बात है खेमचंद ने कहा कि साई जी दिल तो नहीं करता परंतु पूछना चाहते हैं कि आपके बाद यहां क्या बनेगा पुजे बेपरवाजी ने खेमचंद की तरफ नूरी मुक करके फरमाया खेमा कैसे तुमारी बात हमारी समझ में नहीं आई खेम चंद ने कहा कि साइं जी आप जी के बाद यहां कहीं पूजा का स्थान ना बन जाए जिस परकार अन्या धर्मिक स्थानों पर लोग पैसे रखकर माथा टेकते हैं चड़ावा चड़ाते हैं उसी परकार यहां भी ना होने लग जाए यहां बात सुनकर पूजे बेपरवाजी जोश में आकर बोले कितने वर्सों से तु हमारे साथ रहता है तेरे पले का खना बड़ा तुझे यहां पता नहीं कि मस्ताना गरीब कितनी बड़ी हस्ती का मालिक है तुमने हमें आदमी ही समझा है यह जो सच्चा सोदा बनाया है यह किसी आदमी का बनाया हुआ नहीं है यह खुद खुदा सच्चे पाश्चा के हुकम से बनाया है खुद खुदा के हाथों से बनाया है जब तक धरती आसमान रहेगा सच्चा सोदा कायम रहेगा जो सावन शाह साई ने हमें नूरी खजाना बक्षा हमने उसमें से एक बाल जितना भी खर्च नहीं किया है वह वैसे का वैसा दबा पड़ा है यह कहते हुए पूझे बेपरवाजी एक बार चुप होगे वह आगे चल पड़े एक दिन शैंशाजी जहां पर आज शाह सतनाम जी शाही कंटीन के सामने जो बेरी है जाकर उसकी चाया में पानी के नाले की मेड़ पर विराजमान हो गए उस समय वह बेरी केवल तीन-चार फुट उंची थी पुझे शैंशाजी ने पांचो ससंगियों को फरमाया आओ सामने बैठो आपको आज बहुत कीमती बात बताते हैं जो सतब्रमचारी सेवादार आशरों में रहते हैं वे सारा दिन वे रात के दस बज़े तक कसी चलाते हैं सेवा करते हैं रात को तीन बज़े के बाद उनको सोने का हुकम नहीं होता हम खुद सतब्रमचारी सेवादारों को उठा कर सुमरण पर बिठाते हैं जो संगत आती है वे भी सुमरण करती है राम नाम का यश्ट सुमती है उनके चर्णों की धूल पूझने योग्या होती है इसलिए सच्चा सुदा की मिट्टी पूझने योग्या है हमारे बाद एक ताकत ऐसी आएगी जो बहुत काम करने वाली बहुत पावर वाली तता तुफान मेल ताकत होगी जिस परकार एक रेल गाड़ी पेसंजर होती है एक एकस्प्रेस तता एक तुफान मेल होती है वह तुफान मेल ताकत होगी वह ताकत जो काम करेगी उसके बारे में हम आपको बताते हैं हमने तो मकान बनाए और गिराए वह ताकत भी मकान बनाएगी अगर वह आसमान से उतारना चाहे तो बने बनाए मकान उतार सकेगी हमने सोना चांदी रुपया कपड़ा वगयरा बांटे प्रंतु वह ताकत अगर हीरे जवरात बांटना चाहे तो बांट सकेगी या उसकी अपनी मर्जी है हमारे बाद एक समय ऐसा आएगा जब लाखों की तादात में संगत होगी उस ताकत की हाथी जितनी उची स्टेज बनेगी तो दर्शन हुआ करेंगे सन 1960 के शुरू की बात है उस दिन बेरा सच्चा सोदा का बड़ा गेट सास संगत के लिए खोला गया था गाउं फिफाना की सास संगत एक ट्रेक्टर ट्राली में सवार ओकर दरबार की तरफ आ रही थी जिसमें कुछ माता बहने भी थी जब ट्रेक्टर ट्राले डेरा सच्चा सोदा के गेट पर पहुँची तो आगे पूजे शाह मस्ताना जी माराज गेट के बार कड़े थी सारे संगत रास्ते में बजन गाते वैं नाचते हुए आई बगत लिखमा राम गाम फिफाना वाले बताते हैं कि सारी सा संगत ने पूजे शाह मस्ताना जी माराज के सामने नतमस्ता कोरक होकर नरा लगाया पूजे बेपरवाजी ने संगत को अपना पावन अशिर्वा देते फरमाया दो गंटे हो गए तुमारे इंतजार में हमें चैन नहीं आई जाओ तुमारा मुझरा मन्या मन्जूर किया फिर भक्त राम चंदर आप जी की दरफ इशारा करते हैं बोला कि बाबा जी तेरे जैसा ना दुनिया में आया ना आवे इस पर पूझे मस्ताना जी ने फरमाया राम चंदर ऐसे ना वोल पिछे जो ताक्ते आई हैं सब भेजी हुई आई हैं अब मुला आप आया है इस ताकत ने ढढ़ा बंद करवाया वरी मोझ आएगी बणया बणया उतार सकती है इतनी पावर लेकर आएगी पूझे मस्ताना जी अक्सर फरमाया करते कि तीसरी बोड़ी खुफिया तोर पर है मोके पर बताया जाएगा मालिक उसे इस परकार प्रकट करेगा कि कोई उंगली नहीं उठा सकेगा एक बगत के यह पूछने पर कि साई जी हमें कैसे पता चलेगा कि तीसरी बोड़ी आई पर बेबरवाजी ने फरमाया जब सूरत चड़ता है तो सब को दिखाई पड़ता है सूरत चड़ेगा सब को दिखाई पड़ेगा संगत इतनी होगी कि दर्षन होने मुश्किल हो जाएंगे हाधी पर चड़कर दर्षन देंगे दुनिया में मालिक के नाम की रड़ मोज दूर दूर तक घुमेगी, फोज के काफिले की तरह चला करेगी, उसे में यहाँ पर हर किसम के कारिकर तता हर किसम की मशीनरी होगी, उसे में अपनी ही गाड़ियां, अपने ही स्पिकर, तंबू, लंगर, रोशनी आदी सारा समान होगा। जब पूजे मस्ताना जी ने परमपिता शासतनाम सिंग जी माराज को अपनी रोहानी ताकतव सच्चा सोदा की गुरुगदी बख्ष दी तो वचन फरमाए, यह जाहिर करने का राज नहीं है, तीसरी बाड़ी अभी मृत्यू लोक में नहीं आई है, ऐसा बबबर शेट दु पूजे मस्ताना जी ने फरमाया, साथ साल बाड़ी धार के आएंगे। जिसे तीसरी बाड़ी के बारे में पूछे जब पूझे मस्ताना जी ने उसकी और अपनी पावन द्रिश्टी डाली तो उसने पूछी लिया कि साई जी मुझे तीसरी बोड़ी वाले वचन की समझ नहीं आई क्या राज है इस पर पूझे सत्गुर जी ने फरमाया वह बोड़ी हमारे चोला छोड़ने के साथ साल बाद पैदा होगी खुद अपना काम आप चलाएगी किसी बंदे के आसरे नहीं होगी उपरोक्त वचनों के संदर्ब में यहां सपस्ट किया जाता है कि सच्चे सोदे में जो कुछ हुआ है यह हो रहा है मैं पूझे बेपरवा शामस्ताना जी महराज तता परम पिता शासतनाम जी महराज दरा फरमाये गए इलाही वचनों के अनुसार हो रहा है पूजे शाह मस्ताना जी माराज के वज़नाम सार यहां बने बनाए मकान उतरा करेंगे येस पस्ट है कि अब पूजे मुझूदा हजूर पिता संत गुरुमीत राम रहीम सिंग जी की रहनुमाई में इमारतों का नर्मान इतनी जल्दी हो जाता है कि ऐसे लगता है जैसे मकान आसमान से उतर रहे हैं परम पूजने हजूर पिता जी हर वर्ष अपने सद्गूर परम पिता शाह सतनाम सिंग जी माराज के जनम मा में लाखों सेवदारों को वो दांते बांटते हैं वैसमान हीरे जौरात से कहीं बढ़कर होता है आसम में जो स्टेज लगाई जाती है वैं हाथी की तरह चलती फिरती तता हाथी से भी अधिक उंची है पुझे मस्ताना जी के वचन अनुसार पुझे हजूर पिता संद गुरमीत राम रहीम सिंग जी इन्सा के रूप में वे स्वेम साथ साल के बाद नूरी बोड़ी धार कर इस नशुर लोक में आए हैं भंदन सत्वरो तेरा ही आसरा तुर सासंग जी ये जानकारी शास मस्ताना जी महराज के जो वचन थे हजूर महराजी को लेकर वो दिया लिखे गए हैं और इसमें दो चीज जो आपको खास तोर पर याद रखनी चाहिए वो ये है कि जब इसमें एक चीज लिखी है भी मालिक उस बोड़ी को ऐसे जाहिर करेगा कि कोई उंगली नहीं उठा सकेगा तो मतलब वो अभी जाहिर होनी है कई बार हम चीज़ों को समझते नहीं है कि जाहिर होने का मतलब होता है सारी दुनिया में जाहिर होना वो इस तरह से मालिक जाहिर करेगा ये एक चीज इसमें important है मतलब जो आपको आज के समय में समझनी है और इसके लावा एक और चीज जिसमें जो सबसे important है मुझे लगा कि वह ताकत खुद अपना काम आप चलाएगी किसी बंदे के आसरे नहीं होगी जबकि आज जो दिखाना चाहते हैं कि हमारे आसरे है ऐसा नहीं है तो ये सब जो ढोंग चल रहा है उस सब में ये वचन आपको बहुत कुछ क्लियर करेंगे सिच्वेशन तो आज क्योंकि शामसाना जी महराज ने आज के दिन ही चोला छोड़ा था इसलिए ये जानकारी आपको आज के दिन ही गरंत से पढ़ कर सुनाई है बाकी गरंत आप पढ़ सकते हैं सब के पास उपलब्ट भी है नहीं भी उपलब्ट है तो आचरम में मिलता भी है तो इसमें बाकी मसाना जी महराज के जीवन के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है तो खेर हम उमीद करते हैं प्रातना करते हैं कि आज जो दौर चल रहा है ये दौर कतम हो और सच्चाई सामने आए वो तीसरी बोड़ी मोज जो है वो सारी दुनिया में जाहिर हो और पूरे जलाल के साथ जाहिर हो इस प्रातना के साथ जल्दी जाहिर हो और प्रातने के साथ अजुर पिते के चर्ण मे नला लगाते हैं, धन्दन सत्गुरू तेरही असरा, धन्दन सत्गुरू तेरही असरा, आकरी में अवदास बोलते हैं, धन्दन सत्गुरू तेरही असरा, हे मालिक, तुझे लाज है, अब बहुत हो गया, तु दया मेर रहमत कर, तेरे प्यार मुहबबत की रा में, हमें दुख तकलीफ ना आये तो ऐसी रहमत बक्ष वैस सब को सुमती दे किस तरह से देनी है यह तु सब जानता है जिसको जैसे देनी है वैसी दे वो तेरी मर्ची धंदन सत्गुरो तेरा यास रा सासंग जी इजाज़त दीजिएगा फिर किस दिन आपके साथ बात करेंगे